आप सबका स्वागत है Life Science Cafe में। आप देख रहे हो सेवन्थ क्लास की सामाजिक एवं राजनीतिक विज्ञान भाग दो। इसमें हम कर रहे हैं नाइन्थ चैप्टर, जो कि आपकी बुक में चैप्टर टेन दिया गया है, समानता के लिए संघर्ष। इन पिक्चर से आपको कुछ याद आ रहा होगा कि ये कहाँ कहाँ आपने देखी हैं। पिछले चैप्टर्स में देखी हैं कि किस तरह से करघा चलाते हैं, किस तरह से जो लोग होते हैं वो कपड़े से, रुई से, मतलब लास्ट चैप्टर में ही हमने पढ़ा था शर्ट की कहानी, बाज़ार में कुर्ता, है ना, इस तरह से बाज़ार में कमीज़ की कहानी हमने पढ़ी थी। और ये किस तरह से एड्स दे के मार्केटिंग करते हैं और जो ब्रांडेड चीज़ें होती हैं वो ख़रीदते हैं, और बाकी जो आम लोग होते हैं उनका अपना बिजनेस होता है, जूस निकाल के देना, उनका व्यापार जो है वो ठप हो जाता है। तो ये सारी पिक्चर्स कुछ कहीं ना कहीं हमने पूरे बुक में जो है देखी हैं। ये चैप्टर है समानता के लिए संघर्ष। ये उन सभी चीज़ों को आपको याद दिलाएगा जो अब आप तक आपने पढ़ी हैं। चलिए शुरू करते हैं। इस पुस्तक में अभी तक आपने कांता, अंसारी दंपत्ति, मेलानी और स्वप्ना जैसे लोगों के बारे में पढ़ा। इन सब की कहानियों में एक बात समान है। कौन बात समान है? सबके साथ अपमान हुआ है, अनादर हुआ है, असमानता हुई है। वो ये है कि इनके साथ असमानता का व्यवहार किया गया। ऐसी स्थितियों में लोग क्या कर सकते हैं? इतिहास में इस बात के अनेक उदाहरण हैं जहां लोग असमानताओं के विरुद्ध और न्याय के लिए संघर्ष करने के लिए एक साथ खड़े हो जाते हैं। इस अध्याय में हम इन सब के बारे में पढ़ने वाले हैं। क्या अध्याय एक की रोज़ा पार्क्स की कहानी आपको याद है? क्या अध्याय पाँच में स्त्री आंदोलन पर पढ़े चित्रलेख आपको ध्यान है? इस अध्याय में आप कुछ ऐसी कोशिशों के बारे में पढ़ेंगे जिनके द्वारा लोगों ने असमानता के विरुद्ध अपनी लड़ाई लड़ी। इन सभी पिक्चर्स को देख के आपको याद आ जाना चाहिए कि आपने इनको कहाँ पे पढ़ा था, है ना। ओम प्रकाश वाल्मीकि का अपना खुद का एक लेख था जिसे झूठन का नाम से उन्होंने प्रकाशित किया था। ये वाला जो करघा चलाते हैं लोग, ये वाली जो साप्ताहिक मंडियां होती हैं, साप्ताहिक बाज़ार होते हैं, और ये वो अमन और वो बच्चा है जो हॉस्पिटल के बारे में बताते हैं कि किस तरह से गवर्नमेंट हॉस्पिटल में और प्राइवेट हॉस्पिटल में फ़र्क होता है। ठीक है, तो इन सबसे आपको क्लियर हो गया होगा कि ये ये चैप्टर पूरी बुक के बारे में ही आपको बता रहा है। अब पढ़ते हैं कि भारत का संविधान हर भारतीय नागरिक को समान दृष्टि से देखता है। इस पुस्तक के पहले हिस्से में ही पढ़ चुके हैं कि राज्य और उसके कानून की दृष्टि में किसी भी व्यक्ति के साथ उसकी जाति, लिंग, धर्म और उसके अमीर या गरीब होने के आधार पर कोई भेदभाव नहीं किया जा सकता, है ना। हमारे संविधान के अनुसार ये चीज़ है कि भेदभाव नहीं होगा किसी भी आधार पर। देश के हर वयस्क नागरिक को चुनाव के दौरान समय समान रूप से मतदान करने का अधिकार है। मताधिकार की ताकत के जरिए ही जनता अपने प्रतिनिधियों को चुनती और बदलती है। प्रतिनिधि जो शासन करते हैं, जो हमारे हमारी समस्याओं को सुलझाते हैं, उन तरह की चीज़ों को करते हैं और वो लोग हमारे द्वारा ही चुने जाते हैं।
मताधिकार की ताकत से आप क्या समझते हैं, इस पर आपस में चर्चा कीजिए। मतलब आप, आपने जो वोट दिया है उसमें क्या ताकत है, ठीक है, उस अधिकार में क्या ताकत है, इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। देखिए, मताधिकार से हमारे भीतर समानता का भाव विकसित होता है, क्योंकि हमारे भी वोट की कीमत उतनी ही है जितनी किसी भी व्यक्ति के वोट की। मतलब सभी लोगों का वोट समान है। कोई भी इंसान मतलब नेता बनने से रह जाता है, अगर वो एक वोट से भी हार जाता है तो वो एक वोट किसी की भी हो सकती है, है ना। लेकिन यह भाव अधिकतर लोगों के जीवन को नहीं छू पाता। आपने पहले के अध्याय में पढ़ा है कि स्वास्थ्य सेवाओं के निजीकरण में निजीकरण बढ़ रहा है, मतलब प्राइवेट हॉस्पिटल्स ज़्यादा बढ़ रहे हैं और सरकारी अस्पतालों के लापरवाही रवैये ने कांता, हाकिम शेख और अमन जैसे अत्यंत गरीब लोगों के लिए स्वास्थ्य सेवाओं को कठिन बना दिया। ठीक है, क्योंकि गरीब लोग तो उन प्राइवेट हॉस्पिटल्स का खर्चा नहीं उठा सकते, तो उनके लिए ये चीज़ें, सेवाएँ मुश्किल हो गई हैं। ये वे लोग हैं जो महँगी स्वास्थ्य सेवाओं का बोझ नहीं उठा सकते। ठीक है, इन सबको यहाँ पे बताया गया है। इस तरह देखें, एक बूढ़ी औरत के घर पर अच्छा अचार बनाती है, ठीक है, एक बूढ़ी औरत जो घर पर अच्छा अचार बनाती है, कंपनियों वाले लंबे चौड़े विज्ञापन पर खर्च कर अनेक संसाधनों के सामने कमज़ोर हो जाती है। ठीक है, क्योंकि कंपनी वाले क्या करते हैं, अपना एक विज्ञापन दे देते हैं, बड़े-बड़े स्टार से, नेताओं से अपने विज्ञापन करवा देते हैं, तो उनका सामान ज़्यादा बिक जाता है। जो घर की बूढ़ी औरत है वो अच्छा अचार बनाती है, उसका विज्ञापन नहीं होता, इसलिए वो उतनी पहुंच नहीं पकड़ पाती समाज में। अब है सपना के पास भी पर्याप्त संसाधनों की कमी है, ठीक है, इसलिए उसे अपनी रुई की फसल उगाने के लिए साहूकार से उधार लेना पड़ा। यही कारण है कि उसे मजबूरी में अपनी अच्छी फसल को कम कीमत पर बेचना पड़ा। देश भर में मिलानी की तरह से घरेलू काम करने वाली लाखों महिलाएं हैं जो घरों में काम करती हैं, उनको बहुत कम पैसा मिलता है, जो लगातार मेहनत से दूसरों के घरों का काम करती हैं। इसके बाद भी वो अपमानित होने को विवश हो जाती हैं। मतलब क्या करते हैं, वो जिन घरों में काम करती हैं वहाँ कोई भी उनका अपमान कर देता है, है ना, कभी भी नौकरी से निकाल देता है, लेकिन उनकी मेहनत बहुत ज़्यादा होती है, ये भी समझना चाहिए। ठीक है, इसके बाद वे अपमानित होने को विवश हैं, क्योंकि वे संसाधनों के अभाव में स्वयं का कोई काम नहीं कर पाती। उनके पास इतना कुछ होता नहीं कि वो खुद का कुछ बिजनेस शुरू कर दें, इसलिए वो घरों में काम करती हैं। गरीबी और संसाधनों का अभाव आज भी भारतीय समाज में विषमता और असमानता के बड़े कारणों में से एक है। दूसरी ओर अंसारी दंपत्ति को संसाधनों के न होने या कम होने के कारण असमानता नहीं झेलनी पड़ी। उनको तो ऐसी कोई दिक्कत नहीं थी, वो तो आराम से कोई भी घर ले सकते थे। वास्तव में जबकि उनके पास किराया देने के लिए पर्याप्त पैसे थे, तब भी वे एक मकान पाने के लिए महीने भर भटकते रहे। क्यों? क्योंकि उनका जो नाम था वो उन्हें घर नहीं लेने दे रहा था।
लोग उनके धर्म के कारण उनके मकान दे, उनको मकान देने से हिचकिचा रहे थे। उनके नाम के पीछे अंसारी लगा था तो लोगों को उनके धर्म का नाम पता चल रहा था, तो इसलिए लोग उनको घर नहीं दे रहे थे। ठीक इसी प्रकार स्कूल के अध्यापकों ने ओम प्रकाश वाल्मीकि से स्कूल के स्कूल का मैदान से महज इसलिए साफ करवाया क्योंकि वो दलित था। ठीक है, दलित समाज का होना उसके लिए इसलिए भारी पड़ा, ठीक है, और उसे स्कूल का मैदान साफ करना पड़ा। आपने इस पुस्तक में पढ़ा कि एक बार ये भी देख लेते हैं, गरीबी का अंत करना, सतत विकास लक्ष्य गरीबी का अंत करना। अगर कोई गरीब नहीं रहेगा तो ये चीज़ें खुद ब खुद ख़त्म हो जाएंगी, है ना। इस पुस्तक में पढ़ा कि महिलाओं के द्वारा किए गए काम अक्सर पुरुषों के कामों की तुलना में तुच्छ माने जाते हैं। ये तो बिल्कुल कड़वा सच है कि महिलाएं जो काम करती हैं उनको समाज में अच्छी दृष्टि से नहीं देखा जाता। वे सभी के साथ किए जाने वाले भेदभाव का प्राथमिक कारण यह भी है कि वे किसी खास सामाजिक या सांस्कृतिक पृष्ठभूमि के हैं, के थे या वे महिलाएं थी। ठीक है, मतलब ये भेदभाव क्यों हुए? या तो वो छोटी जाति के थे या वो अलग धर्म के थे या वो महिला थी। ठीक है, महिला होना भी अपने आप में तुच्छ माना जाता है हमारे समाज में, जबकि महिलाएं अगर किसी एक फील्ड में नहीं है तो वहाँ काम नहीं चलेगा। धर्म, जाति और लिंग के कुछ महत्वपूर्ण कारक हैं जिनके आधार पर आज भी भारत में लोगों के साथ असमानता का व्यवहार किया जाता है। तो आपको पता चल गया कि जिनके साथ असमानता होती है, जिनके साथ असमानता हो रही है, उसका कारण सिर्फ उसकी जाति ही नहीं है, उसका लिंग भी है। मतलब अगर आप एक स्त्री हैं तो भी आपके साथ असमानता होगी। ठीक है, भारत में यह एक वास्तविकता है जो गरीब है, सामान्यतः दलित, आदिवासी या मुस्लिम समुदाय के हैं या उनमें से विशेषतः महिलाएं हैं, तो भी उनके साथ असमानता का व्यवहार बहुत ही साधारण है। ठीक है, गरीबी, मानवीय गरिमा का अभाव और कुछ विशेष समुदायों के प्रति अपमान जैसे कारक अक्सर ऐसे मिले जुले ढंग से सामने आते हैं कि यह तय करना कठिन हो जाता है कि कहाँ एक तरह की असमानता ख़त्म होती है और कहाँ दूसरी असमानता शुरू हो जाती है। मतलब जैसे घरों में ही छोटी मोटी बातों को लो, एक एक में अगर कोई असमानता करना बंद करता है तो दूसरी चीज़ शुरू हो जाती है कि असमानता उसके साथ होती रहेगी। आपने पढ़ा कि दलित, आदिवासी और मुस्लिम लड़कियों में पढ़ाई बीच में ही छोड़ देने वाली संख्या बहुत ज़्यादा होती है। यह स्थिति गरीब, सामाजिक असमानता और इन समुदायों के लिए अच्छी स्कूल सुविधा के अभाव जैसे कई मिले जुले कारणों से पैदा होती है। अब ये आंकड़े दिखाए गए हैं कि 2011 की जनसंख्या के आंकड़े हैं जिसमें से 48.5 प्रतिशत महिलाएं हैं, 14.2 प्रतिशत मुसलमान हैं, 16.6 प्रतिशत दलित हैं और 8.6 प्रतिशत आदिवासी हैं। ठीक है, ये सारे क्या करवाते हैं, अपने साथ असमानता करवाते हैं, असमानता झेलते हैं, करवाते नहीं हैं। मतलब ये लगा लो कि इनका जन्मसिद्ध अधिकार हो गया कि अगर आप दलित हो, आप किसी अलग धर्म से हो, आप मुस्लिम हो, आप महिला हो, चाहे किसी भी धर्म की हो, चाहे किसी भी समाज की हो, तो आपको असमानता झेलनी है, ये तय है। दुनिया भर में संघर्ष के लिए समानता, ठीक है, अब ये पढ़ते हैं। अब हम पढ़ेंगे समानता के लिए संघर्ष। समानता के लिए संघर्ष होता आया है दुनिया भर के तमाम समुदायों, गांव और शहरों के लोग। आप देखते होंगे कि कुछ लोग समस्या समस, समानता के लिए किए गए संघर्षों के कारण सम्मान से पहचाने जाते हैं, ठीक है। लोग उनको इज्जत से याद करते हैं। ये वे लोग हैं जो अपने साथ या अपने सामने किए जा रहे किसी भेदभाव के विरुद्ध खड़े हो जाते हैं। मतलब ऐसा ही नहीं कि इनके साथ ही हुआ हो, लेकिन ये वो लोग हैं जिन्होंने अपने सामने किसी के साथ भेदभाव होता हुआ देख कर भी इसके विरोध में ये खड़े हुए थे। हम इनका सम्मान इसलिए भी करते हैं क्योंकि इन्होंने प्रत्येक व्यक्ति को उसकी मानवीय गरिमा के साथ स्वीकार किया और सदैव इसे धर्म और समुदाय के ऊपर माना, ठीक है, क्योंकि हर एक इंसान की गरिमा होती है, इंसानियत होती है, उसी के ज़रिए मतलब उसी को मद्देनज़र रखते हुए इन्होंने ना ही धर्म को ज़्यादा महत्व दिया, ना ही किसी समुदाय को महत्व दिया है। इन्होंने ध्यान में रखा तो क्या, मानवीय गरिमा, और इसके ऊपर सभी व्यक्तियों को माना है। इन्हें लोग बहुत विश्वास के साथ अपनी समस्याओं के समाधान के लिए बुलाते हैं, ठीक है। इन्होंने संघर्ष किया तो लोग इनको याद करते हैं। अब एक जो हमारा गोल टेन है, सतत विकास लक्ष्य, उसको है आ, समानता को कम करना। उसमें जो हमारा लक्ष्य दस है उसमें है रिड्यूस इनइक्वालिटी। जो भी असमानता लोगों के साथ होती है उसको भैया कम से कम करो, ऐसा नहीं है कि करते ही जाओ और आपको कोई ठीक नहीं करेगा। बहुत सारे लोग इसके विरुद्ध खड़े हो जाएंगे, सुधार डालेंगे आपको। अक्सर समानता के किसी विशेष मुद्दे को लेकर संघर्ष करने वाले व्यक्ति समाज में महत्वपूर्ण पहचान बना लेते हैं। पहचान तो मिलनी भी चाहिए। देखो, इतने लोगों के विरुद्ध खड़े होना कोई आसान बात नहीं है, क्योंकि समानता समता की लड़ाई में बड़ी संख्या में लोग उसके साथ खड़े साथ हो जाते हैं। भारत में ऐसे संघर्ष याद किए जाते हैं जहां पर लोग ऐसे मुद्दों को के लिए लड़ने को आगे आए और उन्हें महत्वपूर्ण भी लगे, ठीक है, जिनको जो मुद्दे महत्वपूर्ण लगे लोग उसमें आगे आए। अध्याय पाँच में हमने पढ़ा था कि कैसे किन तरीकों से समानता के लिए महिलाओं ने आंदोलन छेड़ा था, ठीक है, आंदोलन में खड़ी हुई महिलाएं। फिर मध्य प्रदेश का तवा मत्स्य संघ ऐसा ही दूसरा उदाहरण है। दूसरा एग्जाम्पल हमने तवा मत्स्य संघ पढ़ा था, जहाँ पर लोग अपने अधिकार के लिए खड़े हुए। ऐसी तमाम संघर्ष गाथाएं हमारे पास हैं जिनमें बड़ी बीड़ी मजदूरों, मछुआरों, खेतीहर मजदूर, झुग्गी वासियों के समूह ने अपनी तरह से न्याय के लिए लड़ाइयाँ लड़ी, ठीक है। बहुत सारे लोगों ने अपने के लिए लड़ाइयाँ लड़ी हैं और उनको न्याय भी मिला है। ऐसे तमाम आगे बाद में पढ़ेंगे, पहले ये देख लेते हैं क्या लिखा हुआ है।
क्या आप अपने परिवार, समुदाय, गाँव या शहर में किसी ऐसे व्यक्ति के बारे में सोच सकते हैं जिनका आप इसलिए सम्मान करते हैं क्योंकि उन्होंने न्याय और समानता के लिए लड़ाई लड़ी? तो आपको अपने शहर या अपने गाँव या अपने परिवार में पता होना चाहिए कि किन लोगों ने क्या-क्या किया था लोगों के लिए या अपनी समानता के लिए, किसी भी तरह से जिन्होंने न्याय के लिए लड़ाइयाँ लड़ी हैं उनके बारे में बताइए। ऐसे तमाम प्रयास भी हमारे सामने हैं जहां लोगों ने मिलजुल कर संसाधनों पर नियंत्रण करने के लिए संगठ सहकारी संगठन खड़े किए। ठीक है, अब हम तवा मत्स्य संघ है इसको एक बार फिर से पढ़ते हैं। देखिए इसमें क्या है कि जब जंगल के बड़े क्षेत्रों को जानवरों के अभ्यारण्य के घोषित कर दिया जाता है और बड़े बांधों का निर्माण किया जाता है तो हजारों लोग विस्थापित हो जाते हैं। पूरे के पूरे गांव के गांव के लोगों को अपना अपनी जड़ों को छोड़कर कहीं और नए घर बसाने और नई जिंदगी आरंभ करने के लिए मजबूर किया जाता है। इन लोगों में अधिकांश गरीब होते हैं। शहरी क्षेत्रों में वो बस्तियां जहां गरीब गरीब एक सेकेंड के लिए जहां गरीब रहते हैं उन्हें हटा दिया जाता है। इनमें से कुछ को शहर के बाहरी इलाकों में दोबारा बसाया जाता है। इस सारी कवायद में न सिर्फ हटाए गए लोगों के काम धंधे प्रभावित होते हैं, बल्कि शहर में स्थित स्कूलों से दूर हो जाने की वजह से इन बस्तियों के बच्चों की पढ़ाई भी गंभीर रूप से प्रभावित होती है। अब आपको समझ आ रहा है क्या क्या इसके नुकसान होते हैं। लोगों और समुदाय का विस्थापन हमारे देश में एक बड़ी समस्या का रूप ले चुका है। ऐसे में कई बार लोग संगठित होकर इसके विरुद्ध लड़ाइयाँ लड़ाई के लिए सामने आते हैं। हमारे देश में बहुत से संगठन हैं जो विस्थापितों के हक की लड़ाई लड़ रहे हैं, मतलब बहुत संगठन भी हैं जो ऐसे लोग जो दूसरी जगह भेज दिए जाते हैं उनके लिए लड़ाई लड़ते हैं। इस अध्याय में हम तवा मत्स्य संघ के बारे में पढ़ेंगे जो मछुआरों की सहकारी समिति का एक संघ है और सतपुड़ा के जंगलों से विस्थापित लोगों के अधिकारों के लिए लड़ रहा है। आपको समझ आ रहा है कि सब चीज़ें कि किस तरह से लड़ाइयाँ होती हैं, जो लोग हटाए जाते हैं उनको क्या-क्या नुकसान होता है, है ना, और किस तरह से उनके लिए दूसरे लोग कार्य करते हैं, हम ये पढ़ेंगे। छिंदवाड़ा जिले की महादेव पहाड़ियों से निकालने निकलने वाली तवा नदी, ठीक है, ये तवा नदी कहाँ से निकलती है? छिंदवाड़ छिंदवाड़ा जिले की महादेव पहाड़ियों से निकलने वाली तवा नदी। ये जो नदी है ये होशंगाबाद में नर्मदा से मिलने के लिए बैतूल होती हुई आती है। तवा पर एक बांध का निर्माण पंद्रह में शुरू हुआ था और 1978 में पूरा हो गया। फिर इससे क्या हुआ कि जंगल के एक बड़े हिस्से के साथ बहुत सी कृषि भूमि भी बांध में डूब गई। इससे जंगल के निवासी अपना सब कुछ खो बैठे। इसमें से कुछ विस्थापितों ने बांध के आसपास रहकर बहुत थोड़ी खेती के अलावा मछली पकड़ने का काम भी शुरू कर दिया, पर इससे वो बहुत थोड़ा ही कमा पाते थे। आपको समझ आ रहा है कि किस तरह से बांध बनने से लोगों का जीवन प्रभावित हुआ।
उसके बाद क्या होता है कि उन्नीस सौ चौरानवे में सरकार ने तवा बाँध के क्षेत्र में मछली पकड़ने का काम जो है निजी ठेकेदारों को सौंप दिया। अब इन ठेकेदारों ने क्या किया, स्थानीय लोगों को काम से अलग कर दिया और बाहरी क्षेत्र से सस्ते श्रमिकों को ले आए। मतलब उनको तो सस्ते में, बिल्कुल सस्ते में काम करने वाले चाहिए थे, तो इसलिए उन्होंने जो वहाँ के मछली पकड़ने वाले थे उनको तो हटा दिया भैया, पहले वहाँ पे बाँध बना दिया, उनकी ज़िंदगी ख़राब कर दी। दूसरा, वो जो काम जानते हैं उनको वो काम ना देकर बाहर से सस्ते श्रमिक ले आए। नदी पर बाँध ऐसी जगह पर बनाया जाता है जहाँ बहुत मात्रा में पानी इकट्ठा किया जा सके। ऐसा करने से जलाशय बन जाता है और जैसे जैसे उसमें पानी भरता है ज़मीन का एक बड़ा क्षेत्र उसमें डूब जाता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि नदी पर बनाए गए बाँध की दीवार ऊँची होती है और उससे रुका हुआ पानी एक बड़े इलाके में फैल जाता है। यह फोटो उत्तराखंड में टिहरी बाँध के बनने से बनने से डूब में आए इलाके की है। इस बाँध के कारण पुराना टिहरी शहर और सौ गाँव, जिसमें लगभग कुछ पूरी तरह और कुछ आंशिक रूप से पानी के नीचे समा गई, लगभग एक लाख गाँव, एक लाख लोग विस्थापित हो गए। तो ये वह उस गाँव की फोटो है। ठीक है, ठेकेदारों ने गुंडे बुलवाकर गाँव वालों को धमकियाँ देना भी आरंभ कर दिया यहाँ, क्योंकि लोग वहाँ से हटने को तैयार नहीं थे। गाँव वालों ने एकजुट होकर तय किया कि अपने अधिकारों की रक्षा के लिए लड़ना और संगठन बनाकर सामने खड़े होने का वक्त आ गया है। इस तरह से तवा मत्स्य संघ नाम के संगठन को बनाया गया। अब यहाँ पे क्वेश्चन देख लेते हैं, तवा मत्स्य संघ के संघर्ष का मुद्दा क्या था। ठीक है, अब अब मुद्दा आपको समझ आ रहा है कि वो लोगों को मछलियाँ पकड़ने का काम आता था, लेकिन ठेकेदारों ने जो वहाँ पर बाँध बना था वहाँ पर गवर्नमेंट ने क्या किया, स्थानीय ठेकेदारों को वो काम दे दिया। ठेकेदारों ने मजदूर बाहर से मंगवाए जो कि सस्ते में काम कर रहे थे और उन लोगों का रोजगार भी छिन गया, तो इसलिए उन्होंने ये संघ बनाया था। गाँव वालों ने यह संघ बनाने की ज़रूरत क्यों महसूस की, क्यों महसूस करी, ये आप बताएँगे चैप्टर पूरा सुनने के बाद। क्या आप सोचते हैं कि तवा मत्स्य संघ की सफलता का कारण था? तवा मत्स्य संघ की सफलता का कारण था ग्रामीणों की बड़ी संख्या में भागीदारी। इस संबंध में दो पंक्तियां लिखिए। देखिए, जब भी कोई सफल चीज़ होती है तो उसमें मतलब जो सब लोगों के लिए सफल होती है उसमें सब लोगों का सहयोग तो रहता ही है, लेकिन इसमें क्या था हम अभी पढ़ने वाले हैं। देखिए, जो नवगठित तवा मत्स्य संघ था ना, सरकार से मांग की, उस संघ ने सरकार से मांग की कि जीवन निर्वाह के लिए बाँध में मछलियां पकड़ने का काम को जारी रखने की अनुमति दी जाए। वो क्या चाहते थे कि हमें काम दो भाई, हम यहाँ पे मछलियाँ पकड़ना चाहते हैं तो हमें परमिशन मिलनी चाहिए। यह मांग करते हुए चक्का जाम शुरू कर दिया। इसके विरोध को देखकर सरकार ने पूरे मामले की समीक्षा की और एक समिति की गठन की। ठीक है, समिति ने गाँव वालों के जीवन यापन के लिए मछली पकड़ने का अधिकार देने की अनुशंसा की। उन्नीस सौ छियानवे में प्रदेश सरकार ने तय किया कि तवा बांध के जलाशय से मछली पकड़ने का अधिकार यहाँ के विस्थापितों को ही दिया जाएगा। दो महीने बाद सरकार ने तवा मत्स्य संघ को बांध में मछली पकड़ने के लिए पाँच वर्ष का पट्टा, पट्टा को क्या कहते हैं, लीज, पाँच वर्ष का पट्टा देने देना स्वीकार कर लिया। इस तरह से दो जनवरी उन्नीस सौ सत्तानवे को तवा क्षेत्र के तैंतीस गांव के लोगों ने नया साल सही अर्थों में आरंभ किया। ठीक है, तो क्योंकि जिन लोगों का घर ही नहीं बस रहा था, जिनके घर के चूल्हे ही नहीं चल रहे थे, और उन लोगों को ऐसा फिर मिल गया, अपना अधिकार मिल गया, तो उनके लिए नया साल असल में दो जनवरी को शुरू हुआ। तवा मत्स्य संघ टीएमएस के साथ जुड़कर मछुआरों ने लगातार अपनी आय का आय में इजाफा किया। ठीक है, क्योंकि जिसको कमाने का मिल जाता है तो वो अपने आप ही खुश रहेगा, है ना। जिसके पास जीविका चलाने का कुछ है ही नहीं तो वो तो परेशान ही रहेगा। इसीलिए इस इसीलिए संभव हुआ कि उन्होंने एक सहकारी समिति बनाई जो पकड़ी गई मछलियों की प्रत्येक खेप की उचित कीमत सीधे उन्हें देती थी। यह सहकारी समिति इसके बाद की प्रक्रिया में भी शामिल होती है। सारा माल बाजार तक पहुंचाना और वहां भी उचित मूल्य प्राप्त करना समिति का ही काम है। यह मछुआरे अब पहले की तुलना में तीन गुना ज़्यादा कमाने लगे। तवा मत्स्य संघ ने जाल खरीदने और रखरखाव की ज़रूरत के लिए मछुआरों को ऋण देने की भी व्यवस्था की है। देखिए कितना अच्छा हो गया, उनको सुविधाएं भी मिल रही हैं। मछुआरों ने बहुत अच्छी आमदनी प्राप्त करने के साथ साथ तवा मत्स्य संघ ने इस बात की भी व्यवस्था की है कि जलाशय में मछलियों को ठीक ढंग से पलने बढ़ने की स्थितियां मिले। मतलब जो ये मत, मत्स्य संघ था उसने सभी के सामने यह बात सिद्ध कर दी कि लोगों को जब आजीविका का अधिकार मिलता है तो वो अच्छे प्रबंध को के गुणों का परिचय भी देते हैं। मतलब जिनको अधिकार मिल रहा है, उन कमाई करने का अवसर मिल रहा है, तो उनको अच्छे तरीके भी अपने आप आ जाएंगे, है ना। ऊपर दिया गया है कि टीएमएस के सदस्य एक रैली में विरोध करते हुए, है ना, वो फोटो दिखाई थी जिसमें बहुत सारी औरतें थी। ऊपर सहकारी समिति की एक सदस्य मछली तोलती हुई, ठीक है। ये आप फिर से देख लो कि ये किस तरह से मछली तोल रही है यहाँ पे और किस तरह से ये महिलाएं यहाँ पे आंदोलन कर रही हैं, ठीक है। उसके बाद है, क्या आप अपने जीवन से एक ऐसा उदाहरण याद कर सकते हैं जिसमें किसी एक व्यक्ति या कुछ व्यक्तियों ने मिलकर असमानता की किसी स्थिति को बदला हो, मतलब कहीं पे असमानता हो रही हो और उन्होंने उसे बदल दिया हो। यहाँ प्रस्तुत यह गीत विनय महाजन द्वारा सूचना के अधिकार के अभियान में लिखा है, जानने का हक। इस गीत को पढ़ना चाहोगे बच्चों? चलिए एक बार देख लेते हैं। मेरे सपनों का ये, मेरे सपनों को ये जानने का हक रे, क्यों सदियों से टूट रहे हैं, इसे सजने का नाम नहीं। मेरे हाथों को ये जानने का हक रे, क्यों बरसों से खाली पड़े हैं, आज इन्हें कोई काम नहीं। मेरे पैरों को ये जानने का हक रे, क्यों गांव-गांव चलना पड़े है, क्यों बस का निशान नहीं।
मेरी भूख को ये जानने का हक रे, क्यों गोदामों में सड़ते हैं दाने, मुठ, मुझे मुट्ठी भर धान नहीं। मेरी बूढ़ी माँ को ये जानने का हक रे, क्यों गोली नहीं सुई, क्यों गोली नहीं सुई, दवाखाने पट्टी टाँके का सामान नहीं। मेरे बच्चों को ये जानने का हक रे, क्यों दिन रात करे मजदूरी, क्यों शाला मेरे गांव में नहीं। ठीक है, तो ये वाला गीत था जो बहुत फेमस हुआ, असमानता के विरुद्ध रचनात्मक अभिव्यक्ति। ठीक है, इस तरह की रचनात्मक अभिव्यक्ति होती है, इसको पढ़ेंगे, बहुत इंटरेस्टिंग है। कुछ लोग असमानता के विरुद्ध आंदोलन में हिस्सा ले रहे होते हैं तो कुछ लोग असमानता के विरुद्ध अपनी कलम, अपनी आवाज़, अन्य कलाओं जैसे कि नृत्य से, संगीत से इनका प्रयोग करके ध्यान आकर्षित करते हैं। लेखक, गायन, नर्तक और कलाकार भी असमानता के विरुद्ध संघर्ष में सक्रिय भूमिका निभाते हैं। अक्सर ही कविताएं, गीत और कहानियां न सिर्फ हमें प्रेरित करती हैं बल्कि वे समानता में हमारे विश्वास को दृढ़ करती हैं। वे न सिर्फ हमें प्रेरित करती हैं बल्कि हमें सही दिशा में चलना भी सिखाती हैं। है ना, बहुत अच्छी बात कि जिसको जो आता है उसी तरह से प्रयास करे और वो लोगों को समानता का अधिकार दिलाए। भारत का संविधान एक जीता हुआ दस्तावेज। न्याय के लिए किसी आंदोलन और समानता के लिए गीत और कविता की तमाम प्रेरणाओं के पीछे जो एक भाव होता है वह मनुष्य के की समता का ही होता है, मतलब समानता का ही होता है। आप यह जानते हैं कि भारत का संविधान हम सभी को समान मानता है। देश में समानता के लिए चलने वाले आंदोलन, संघर्ष अक्सर संविधान के आधार पर ही समानता और न्याय की बात करते हैं। तवा मत्स्य संघ ने के मछुआरों की आशा का आधार भी संविधान के ही प्रावधान का है। अपनी बातचीत में लगातार संविधान का जिक्र करने से वे उसे एक ऐसे जीते हुए दस्तावेज की तरह उपयोग करते हैं कि हमारे जीवन में सचमुच अर्थ रखता हो। ठीक है, मतलब जो संविधान है उसको इस तरह से इस्तेमाल करना कि वो हमारे लिए उपयोगी है, उसका कुछ अर्थ है। लोकतंत्र में कई व्यक्ति और समुदाय लगातार इस दिशा में कोशिश करते हैं कि लोकतंत्र का दायरा बढ़ता जाए और अधिक से अधिक मामलों में ज़रूरत की को स्वीकार किया जाए। समझ आ रहा है ये चीज़? इन सब का मतलब एक ही है कि सबको समान अधिकार मिले। उपयुक्त गीत में से कौन सी पंक्ति प्रिय लगी? पूरा गीत आप दोबारा से पढ़ेंगे और फिर से बताएंगे कि इसमें से कौन सा आपको अच्छा लगा। मेरी भूख को ये जानने का हक है रे, इस पंक्ति से कवि का आशय क्या है, मतलब क्या कहना चाहता है यहाँ पे। ठीक है, क्या आप अपनी भाषा में अपने क्षेत्र में प्रचलित कोई ऐसा गीत या कविता कक्षा में सुना सकते हैं जिससे मनुष्य की समता और गरिमा का वर्णन मिल सके? ऐसी चीज़ों के लिए आपको ज़रूर पता होना चाहिए। समता का मूल्य लोकतंत्र में के केंद्र में है। ठीक है, इस पुस्तक में हमने ऐसे कुछ मुद्दों को देखने का प्रयास किया जो लोकतंत्र के इस मूल भाव के लिए चुनौती पैदा करते हैं। जैसा कि आपने पढ़ा, देश की स्वस्थ से, स्वास्थ्य सेवाओं का निजीकरण मतलब प्राइवेट हॉस्पिटल्स बनना, सरकार के माध्यमों जैसे मीडिया पर व्यावसायिक घरानों का दबाव बढ़ता और उन्हीं का नियंत्रण होना, महिलाओं के श्रम को कम मूल्य देना और कपास के किसानों की बेहद कम आय होना, ये सब लोकतंत्र के लिए चुनौतियाँ हैं। मतलब हर चीज़ में गरीब को दबाया जा रहा है। ये वे मुद्दे हैं जो सीधे गरीबों को प्रभावित करते हैं और समाज के में उपेक्षित मुद्दों, समुदायों से जुड़े हुए हैं। ये देश में सामाजिक और आर्थिक समानता से भी जुड़े मुद्दे हैं। अब 2001 में लखनऊ में 1500 से ज़्यादा लोग महिलाओं के खिलाफ हिंसा का विरोध करने में, करने के लिए एक जन सुनवाई में इकट्ठे हुए। इनमें प्रतिष्ठित महिलाओं की एक ज्यूरी बनाई गई और उन्होंने न्यायाधीशों की भूमिका निभाते हुए महिलाओं के हिंसा, खिलाफ हिंसा के पंद्रह से ज़्यादा प्रकरणों की सुनवाई की। ठीक है, लोगों की इस ज्यूरी ने इस सच्चाई को उभारने में मदद की कि कानून व्यवस्था में हिंसा के खिलाफ न्याय की मांग करने वाली महिलाओं को कितना कम सहयोग मिलता है। मतलब हमारे देश की जो स्थिति है वो बहुत ही दयनीय है। लोकतंत्र के लिए समता और उसके लिए संघर्ष एक महत्वपूर्ण तत्व है। व्यक्ति और समुदाय का स्वाभिमान और गरिमा तभी बनी रह सकती है जब उसके पास या उसके परिवार की सभी ज़रूरतें पूरी करने के लिए पर्याप्त संसाधन हो और उनके साथ कोई भेदभाव ना किया गया हो। अब बात यहाँ पे आती है कि समानता के लिए लोगों के संघर्ष में हमारे संविधान की क्या भूमिका हो सकती है। दूसरा, क्या आप एक छोटे समूह में सम, समानता के लिए एक सामाजिक विज्ञापन तैयार कर सकते हो? आपने जो इस चैप्टर में गीत पढ़ा, समानता के लिए संघर्ष जो चैप्टर है, इसने मतलब पूरी बुक को ही कवर कर लिया, आपको समझ में आया होगा। इसमें ज़्यादा कोई क्वेश्चंस है नहीं, कुछ ऐसा है नहीं, लेकिन आपको समझना चाहिए कि लोगों ने ऐसा क्या किया है आपके गली मोहल्ले में, आपके परिवार में, आपके गांव में, उनके बारे में जानें आप और उसमें भागीदारी अपनी दिखाएं, कक्षा में डिस्कस करें, अपने टीचर्स को बताएं। और Life Science Cafe देखने के लिए धन्यवाद। अब हमारी जो सिविक्स की बुक है वो पूरी होती है सेवन्थ क्लास की, हम इसे कंटिन्यू करेंगे एट्थ, नाइन्थ, टेंथ और साथ में हम दूसरे सब्जेक्ट भी शुरू करेंगे। Thank you once again.